तो आज है फ्राइडे और अभी में चाई पीने के लिए बेटी हूँ सुबो का तो सुबो का थोड़ा जो काम रहता है आर्ली मॉनिंग वो सब हो गया है जैसे की घार जालू देना फिर किचन साफ करना किचन के बर्दन दोना वो सब अगेरा तो अभी चाई पिऊंगी और अभी चाई पी लेती हूँ और देखती हूँ आस सारा दिन में क्या करूंगी क्योंकि मौसम खराब है तो बाहर का कुछ काम तो हो नहीं सकता है घर के अंदर ही तो चलिए फ्रेंस आ गई हो नहा कर खाना बनाने के लिए तो दाल सिटी लगा ली है और जो पत्ता गोबी है उसे अभी मैंने कड़ाई में थोड़ा बोईल होने के लिए रखा है खाली पत्ता गोबी हो थोड़ा सौफ्ट हो जाई इसलिए और उसके साथ मैं आज बनाऊंगी एक चोचोरी तो जो डाठा होता है फूल कोबी का तो वो डाठा के साथ में सीम, बेगुन, आलू ये सब देकर एक चोचोरी बनाऊंगी डाल रहेगा और पत्ता गोबी का सबजी और एक जन ने तो बोला था कि आलू भाजा आप मैं देखती हूँ आलू भाजा करती हूँ कि नहीं तो गाजर है तो गाजर और आलू भाजा अगर टाइम रहता है तो मैं बना दूँगी तो मेरी हो गई थी तो अभी कुकर खाली कर रही हूँ क्योंकि आज मैं फुल कोबी का जो डाठा होता है उसका चोरचोरी बनाँगी तो वो डाठा को एक बार अगर हम सीटी लगा लेते हैं ने एक सीटी तो थोड़ा नारम हो जाता है तो खाने में मतलब अच्छा लगते है इसी रहते हैं तो हाड रहते है फिर आप देर तक पकाना पड़ेगा फिर कड़ाही में इसलिए मैं उसे बोईल अभी कर लूँगी एक सीटी लगा लूँगी तो वही अभी मैंने यहां पर चड़ा दी है और इसी के साथ अभी मैं जो पत्ता गोबी की सबजी है वो मैं ब आओ दरो दरो ठरो शोड़ा है और अप अब मैं थोड़ से उस्पार आओ थोड़ा थोड़ा थाओ आओ थेल नहीं वहांगी एक सोड़ाओ मैं थोड़ा है फिर ददी हिर्चारल दूजवांगी हमिए भी स्ञोवां पुराओ दॉड़ाओ थेय। वाड़ाओ थेश्य के आजाओगी आजाओगी दाठा कर चोड़ी रेडी है साथ में गाजा रालू फ्राई दाल और ये पत्ता गोबी की सबजी लांच में आपन गया है दिशू के पापा भी आ गया है तो भी मैं फटाफट से खाना निकालूंगी तो दे दीती हूँ खाने के लिए फिर खाके थोड़ी रेस करेंगे इसलिए तो आज है सेटर्डे और अभी मैं और दीशू के पापा दीशू को स्कूल में देख कर आए हैं क्योंकि आज उसका इंटर्व्यू है क्लास वन का तो इसलिए और ये रहा उसका स्कूल तो बिल्कुल ही मेरे घर के बगल में चलिए अभी लग जाती हूँ अपने काम में तो तो लग जाती हूँ अपने काम में और हाँ वो दीशू थोड़ा नार्वस थी ना तो इसलिए हम दोनों ही गये थे उसे छोड़ने के लिए तो उसे फिर बोला ही कि हम लोग बाहारी रुकेंगे तो फ्रेंस दीशू को जब हम लेकर जा रहे थे ना तो वो थोड़ी नर्वस थी तो हम लोगों ने बोला था कि हम बाहारी रुकेंगे तो माराम से करना तो ऐसे हम ना उसके बुआ थी तो फिर हम नहीं रुके हम आ गए थे क्योंकि उसके बुआ तो थी जब एक्जाम खतम हो गया तो कॉल किया फिर जाकर दिसु के पापा लेकर आये है तो अंदर जाने के बाद वो बोला पुरा फ्री हो गई थी नर्वस थी नहीं इतना बाते कर रहे थी है तो एक्जाम जल्दी कर तो हो गया था ना इसका इसलिए तो फिर मैं अभी यह साफ तो कर रही थी पर माइन में मेरा चल रहा था दिसु को ही लेकर मैं सोच रही थी तो जब स्कूल से आये थी ना तो हम लोग पूछ रहे थे ये आया था मम्मी ये आया था तो वही था और अभी मैं अभी फटाफट से काम कर लूँगी अपना बाकी तो अभी नहा कर पूजा देना बाकी ही था मेरा तो चलिए फटाफट से अपना काम निप्टाती हूं पूजा भी हो गया है और आधा खाना मेरा बन गया है तो जिसकी दाल हो गई है और भाजा बनाई थी वो हो गई है तो एक सब्जी बिठाई है और साथ में चावल बिठाई है तो सब्जी हो जाए और चावल सिटी लग जाए फिर हमाया लांच बन का रेडी हो जाएगा तो चलिए फ्रेंज आज का व्लोगी नी परेंट करती हूं तो मिलती हूं नेक्स व्लोग में और ये वीडियो कल का वीडियो आज का वीडियो मिक्स होके जाएगा इसलिए आज आधा ही बना रही हो तो चलिए बाई